दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Dark Web Red Room. ये इंटरनेट का एक ऐसा कोना है जहां पर आम आदमी नहीं जा सकता। डार्क वेब पर कई सारे इलीगल काम होते हैं, उनमें से ही एक है Red Room. तो आइए विस्तार से जानते हैं इस Red Room के बारे में। हम जो डेली गूगल पर सर्च करते हैं उसे सरफेस वेब कहा जाता है। उसके नीचे होता है डीप वेब और उसका भी निचला हिस्सा है डार्क वेब। आपको जानकर हैरानी होगी कि हम जो हम इंटरनेट सर्व करते हैं, जिसमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, गूगल, याहू, ये सब चीजें आती हैं, वह सिर्फ इंटरनेट का चार परसेंट हिस्सा है और बाकी का छियानवे परसेंट हिस्सा आम लोगों के पहुंच से काफी दूर है। मतलब कि आम इंसान इसे एक्सेस नहीं कर सकता। डार्क वेब को एक्सेस करने के लिए प्रॉपर नॉलेज की जरूरत है और मैं नहीं चाहूंगा कि आप डार्क वेब को एक्सेस करें, क्योंकि इसे एक्सेस करने से आपकी पूरी जिंदगी खत्म हो सकती है। डार्क वेब बहुत ही रहस्यमयी जगह है। यह इंटरनेट की वह काली दुनिया है जहां पर कोई जाना नहीं चाहत। डार्क वेब पर कई प्रकार के साइबर क्राइम होते हैं, जैसे कि आप अमेजॉन, फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं, उसी तरह डार्क वेब पर ऐसी ऐसी वेबसाइट है जहां ड्रग्स, गन्स बेचे जाते हैं। और इतना ही, डार्क वेब पर इंसानों की आत्मा और भी कई सारी अजीब और डरावनी चीजें बिकी जाती हैं। यहां बहुत अजीब चीजें होती रहती हैं। यहां इंसानों को बेचा जाता है, उनके शरीर के पार्ट को बेचा जाता है। और अफसोस करने वाली ये बात है कि इन अजीबोगरीब चीजों को लोग खरीदते भी हैं। और Red Room भी इसी जगह है। तो आइए आगे जानते हैं Red Room में क्या क्या होता है। Red Room डार्क वेब का ही हिस्सा है और अगर इन चीजों को आम इंसान ने देख लिया तो उनकी रातों की नींद उड़ जाएगी। ये जगह शैतानी सोच वाले लोगों की है। Red Room एक ऐसी जगह होती है जहां इंसान को टॉर्चर किया जाता है, उन्हें बहुत दर्द दिया जाता है और इसी लोगों के बीच लाइव दिखाया जाता है। हालांकि इसे देखने के लिए पैसे देने होते हैं, जिसके बाद Red Room में आपको लिया जाता है। चौंकाने वाली बात यह है कि यहां इंसानों पर बोली लगती है। मतलब कि कोई बोली लगता है कि इस इंसान की आंखें निकाल दो, मैं इसके लिए हंड्रेड बिटकॉइन दूंगा। और इनका लेन देन बिटकॉइन में ही होता है। किसी के सर काटे जाते हैं, किसी को आरी से काटा जाता है, छोटे छोटे बच्चों को बेरहम से मारा जाता है। और ये सब चीजें लोग लाइव देखते हैं मनोरंजन की तरह। इसलिए मैंने पहले ही कहा था आपको, शैतानी सोच वाले लोगों ही यहां पर आते हैं। आम इंसान के लिए ये जगह किसी काम की नहीं है, इसीलिए गलती से भी आप जगह पर मत जाइए।